हे गाईस मुबारका हीर वेलकम और वेलकम बैक टू माई चैनल आज की वीडियो में मैं आपसे एक एप के बारे में बात करने वाली हूँ जो है स्मिटन एप तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है और आपके लिए ये हल्फुल रहती है देन प्लीज सब्सक्राइब तो माई चैनल इस टोटली फ्री तो सब्सक्राइब आपको एप सिंप्ली प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है और सिंप्ली जो भी इंफरमेशन है वो फिल कर देनी है जब आप इंफरमेशन फिल कर देए प्रसीट पे क्लिक करके आप एप में पहुँच जाओगे देन आपको यहाँ पे दो ओप्शन दिखाई दे रहे होंगे एक ट्राइल का दूसरा शॉप का आपको बहुत सारे ओप्शन दिख जाएंगे जो आप ट्राइल में मंगवा सकते हो और जब आपको सिक्स ट्राइल आपके कंप्लीट हो जाए आप कार्ट में डाल दे देन आपको 199 रूपीज पे करनी होगी उसमें से जो 168 रूपीज हो आपके स्मिटन वालेट में रिसीव हो जाएगी देन आप सेकेंड टाइम जब भी स्मिटन आपसे 27 डेस के अंदर शॉप करोगे तो आप 168 रूपीज रिडीम भी कर पाओगे अब देख सकते हैं यहाँ पे आपको डिसकाउंट मिल जाएगा अब मैं आपको मेरी ओर्डर समरी बता रही हूँ जो भी मैंने ओर्डर किया है मुझे यह सिर्फ 199 रूपीज ही पे करना होगा सो मुझे यह कॉंसेट बहुत ही अच्छा लगा अगर आपको कुछ हाइन चीज मंगवानी है सो आप उसे पहले ट्राइ भी कर सकते हो मंगवाने से पहले तो अगर आपको वो चीज सूट नहीं करी तो आप नहीं मंगवाओगे अगर आप कर गई तो आप फूल साइस प्रड़क भी मंगवा सकते हो यहाँ पर शॉप की कैटेगरी में भी आपको बहुत सारे ब्रैंड्स मिल जाएंगे जैसे एम कैफेन, मामा, आर्थ, लैक में, काया और भी बहुत सारे यहाँ पर आपको ब्रैंड्स मिल जाएंगे इन सभी की चीज़े आपको ट्राइल्स में भी मिल जाएगी तो आप जो भी चाहे हमाँ से ट्राइ कर सकते तो गाइस इस मेटन से मैंने भी कुछ ट्राइल प्रड़क मंगवाए है तो जस्ट अभी ही मुझे यह पारसल रिसीव हुआ है तो मैं आप ही के साथ इसे अन्बोक्स भी करती हूँ तो जैसा कि आप देखी सकते हैं अच्छा खासा बबल रेप में मुझे मेरे सारे प्रड़क्ट रिसीव हुए है तो एक बर आपके सारे पॉइंट्स डीक्टिवेट हो जाएं तो आप उसे वापस से एक्टिवेट कर सकते हैं तो अगर आप दूसरी बार जब भी स्मिटन से शॉप करोगे प्रटिकुलर कुछ अमाउंट के बाद आपके 6 ट्राइल पॉइंट वापस से एक्टिवेट हो जाएंगे तो आप वापस से अपने ट्राइल के कुछ भी प्रड़क्ट मंगवा सकते हो तो जैसा कि आप देखी सकते हैं मुझे मेरे सारे प्रड़क्ट यहाँ पे अच्छे से रिसीव हो गये है तो इसकी जो आउटर पैकेजिंग है वो कुछ इस हिसाब से है इस मिटन का लेबल लगा हुआ है और यहाँ पे जितना भी प्रड़क्ट हमने मंगवाया है सबका डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं कितना रूपीज है और कितना एमेल आया है सबका डिस्क्रिप्शन आपको बॉक्स में लिखा हुआ दिख जाएगा सो चलिए गाईस अब मैं आपको वन बाई वन बता देती हूँ कि मैंने वहां से क्या क्या चीज़े और करी है तो जो सबसे फर्स चीज़े वो बहुत ही वाइरल है अगर आप यूट्यूब को फॉलो कर रहे हो तो हर दूसरी व्यूटी व्लॉगर फेशल रिजर के बारे में बात कर रही है तो उन्होंने बता भी रखाया कि यह कैसे यूज होता है तो मैंने भी सोचा कि मैं भी एक बाई करके देखी लेती हूँ तो आप सबको पता ही होगा कि मेरी highly acne prone skin है लेकिन मैंने especially इसे upper lips के लिए मंगवाया था तो मैंने one time इसे try भी कर लिया है तो मुझे ठीक ठाकी लगा है लेकिन मैं इसका और भी review अगली वीडियो में जरूर आपके साथ share करूंगी कि यह proper के इस तरीके से use होता है और आप इसे ले या ना ले तो हाँ first चीज मैंने यह मंगवाई है और इसके साथ guys हमें इसका manual भी receive हो रहा है इसमें full आपको information दे रखी है कि यह किस किस type से use होता है तो यह मुझे बहुत ही अच्छा product लगा और भी मैं इसकी information आपको next video में जरूर दे दूँगी जो अब second product मैंने मंगवाया है वो है यह bio bloom का sunscreen and day protect lotion यह all skin type के लिए है और यह licorice और carrot seed से बना हुआ है इसमें मुझे 20 ml product receive हो रहा है और इसमें लिखा हुआ है कि यह free from paraben है और sulfate free है, SLS free है इसमें लिखा तो हुआ है और मुझे इसकी जो pregnant से उससे लग भी रहा है कि यह chemical free product है और भी मैं आपको इसका जो review है वो next video में जरूर दे दूँगी मैंने अभी इसे use नहीं किया है तो अब जो third product हमारे पास है वो है, यह M caffeine का Naked and Orange का coffee face wash और इसमें है coffee with white lily और यह normal to oily skin type के लिए है इसमें मुझे 20 ml of product receive हो रहा है तो यह जो face wash है और M caffeine के जितने भी product है उसका भी जो review है वो आपको YouTube में मिल जाएगा बहुत सारे beauty bloggers इसका review कर रहा है तो आप अगर चाहे तो उसे भी एक बार check out कर सकते है और इसमें भी लिखा हुआ है कि यह SLS peraben mineral oil sulfate free है तो इसका भी review में आपको जरूर दे दूँगी जो मैंने face wash मंगवाए है उसका review मैं separate video में दूँगी और बाकी की चीज़ों का review में separate video में आपको इसा share कर दूँगी ताकि अगर आपको full size भी product मंगवाना हो तो आप जरूर मंगवा ले तो जो अब third product हमारे पास है वो है Estee Devants का tea tree face wash plus neem इसमें है tea tree oil aloe vera vitamin E यह sulfate free product है तो यहाँ पे मैंने दो face wash tea tree oil वाले मंगवाया है क्योंकि मेरी acne prone skin है तो मैंने भी सुना है जो tea tree oil है वो acne prone skin के लिए बहुत ही ज्यादा useful होता है तो मैंने दो face wash मंगवाया है tea tree oil का तो अगर आपकी भी acne prone skin है तो आप मेरी जो next video अब आने वाली है वो आप जरूर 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 देखिएगा ताकि अगर आपको कोई अच्छा face wash चाहिए acne prone skin के लिए तो आपको पता चल जाए तो इसके back side पे भी लिखा हुआ है कि यह SLS sulfate paraben free है तो जो fourth product मैंने मंगवाया तो नहीं है लेकिन यह मुझे free product receive हुआ है तो यह है lecme 925 CC complexion care cream इसमें जो मेरा shade है वो है honey मुझे शायद तक तीन अलग-अलग shade receive हुआ है या मुझे दो जो shade है वो है beige और जो एक shade है वो मुझे receive हुआ है honey यह मैंने मंगवाया नहीं है यह मुझे as a free product या आपके सकते gift मुझे receive हुआ है मुझे six की जगा seven product receive हुआ है तो अब जो मेरा fifth product है तवाक का activated charcoal exfoliating scrub यह specially acne prone or oily skin type के लिए है यहाँ पे मुझे 25 ml of product receive हो रहा है और यह भी sulfate और SLS free product है तो जो अब मेरा last product है वो है यह natural wipes का tea tree face wash तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैंने दो tea tree वाले face washes मंगवाया है तो second face wash यह है इन्होंने यहाँ पे लिख रखा है Ayurvedic face cleanser that reduces acne blemishes and purifies skin और इसमें मुझे 30 ml of product receive हो रहा है तो यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि यह cruelty free है, sulfate free है, paraben free है और यह आपके skin पे कुछ भी harsh नहीं लगता है बहुत ही mild face wash है तो अगर आपकी acne prone skin है तो आप इसे जरूर ट्राई कर सकते है तो इसका भी मैं जो review है मैं use करने के बाद अपने channel पे जरूर दूँगी तो इसकी जो packaging है मुझे बहुत ही अच्छी लगी बाकी सबकी तो tube packaging है लेकिन जो इसकी transparent bottle वाली packaging मुझे बहुत ही अच्छी लगी तो इन सभी product जो भी मुझे smitten से receive हुए है सभी product में मुझे ये बात बहुत ही अच्छी लगी कि ये सारे ही product sulfate, paraben, mineral oils, cruelty free product मुझे यहाँ पे सारे ही product receive हो रहे है और मुझे कोछ भी product damage piece नहीं receive हुआ है और सारे ही product अच्छी high end brand से receive हुए है तो इन सभी का जो भी review होगा use करने के बाद खेर अभी तो मुझे ये receive हुए है 5-7 days में इन्हें use करूँगी दहन उसके बाद आप लोगों के साथ इनका review share कर दूँगी तो जो ये 3 face wash है natural wipes का, STD events का और M caffeine का इनका review में आप लोगों के साथ separately share कर दूँगी लोग interested हो review जानने के लिए so stay tuned for my next video अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई है then please comments करके जरूर बताए like करके जरूर बताए और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को share कर दीजिए अगर आपके पास और भी कोई सा topics है जिसमें मैं वीडियो बना सकती हूँ then please do comments me on comment section अगर आप चाहे तो मुझे Instagram पे भी follow कर सकते है so मैं उसकी ID इन स्क्रीन पे आपको दे दूँगी so thank you very much for watching my video please like, share and subscribe to my channel stay tuned for my next video up till then goodbye